क्या हम एक्सपायरी डेट के बाद दवा खा सकते हैं? कई बार दवा खाते समय पत्ता ऐसे फाड़ते हैं कि उस पर लिखी एक्सपायरी डेट भी फट जाती है और फिर वह दवा कई दिनों तक चलती है, खाने वाले को पता ही नहीं चलता कि वह दवा एक्सपायरी हो गई है। दवाइयों में एक्सपायरी डेट क्यों दी जाती है?
आपने ध्यान दिया होगा कि हर दवा पर एक मैन्युफैक्चरिंग डेट होती है और एक एक्सपायरी डेट होती है। मैन्युफैक्चरिंग डेट वो समय है जब दवा बनाई गई, तथा एक्सपायरी डेट का अर्थ है कि वह समय जब तक उसको बनाने वाली कंपनी यह गारंटी लेती है कि वो दवा असरदार होगी और नुकसान नहीं करेगी। इन दोनों के बीच की अवधि को शेल्फ लाइफ कहते हैं।
एक्सपायरी डेट के बाद दवा में किस तरह के बदलाव आते हैं?
एक्सपायरी डेट के पहले तक दवा की गुणवत्ता पचानवे प्रतिशत से अधिक होती है। जैसे दवा बनकर निकलती है, कुछ समय के बाद केमिकल बदलावों के कारण धीरे धीरे उसकी गुणवत्ता घटती है। एक्सपायरी डेट के बाद उसकी गुणवत्ता बहुत कम होती है, इसलिए एक्सपायरी डेट के बाद उस दवा का सेवन नहीं करना चाहिए।
एक्सपायरी डेट के बाद दवा खाने से क्या होता है?
यदि गलती से एक्सपायर हुई दवा खा ली तो घबराए नहीं, दवा का असर कम हो चुका है, तो जिस वजह से उस दवा को लिया गया है उसमें वह लाभ नहीं देगी। उदाहरण, यदि सर दर्द के लिए उस दवा को लिया गया है तो पूरी तरह से दर्द ठीक नहीं होगा, बल्कि ये भी पाया गया है कि कई गोलियां या कैप्सूल एक्सपायरी डेट के बाद भी कई वर्षों तक खराब नहीं होते। एक्सपायर दवा नुकसान भी कर सकती है, इसलिए चिकित्सक को दिखाना आवश्यक है।
एक्सपायर दवा खाने से कैसे बचें?
दवा दो धारी तलवार की तरह होती है, बिना चिकित्सक की सलाह के दवा न लें। दवा खरीदते समय तथा दवा का सेवन करते समय एक्सपायरी डेट अवश्य देखें। यदि कोई दवा जल्द एक्सपायरी होने वाली है तो उसे न खरीदें। उदाहरण, यदि बुखार की दवा अगले दो महीने में एक्सपायर होने वाली है तो उसे न खरीदें, क्योंकि कुछ दवा बच जाएगी और बाद में उपयोगी नहीं होगी। इसलिए दवा खरीदते समय जितनी लंबी एक्सपायरी डेट हो उतना अच्छा है। दवा खरीदते समय पूरा पत्ता लें ताकि उस पर एक्सपायरी डेट पढ़ सकें। जहां एक्सपायरी डेट लिखी है उसकी दूसरी तरफ से दवा खाना शुरू करें ताकि बाद में भी एक्सपायरी डेट देख सकें।
Please like, comment, share and subscribe.